दोस्तों आपका स्वागत है गाजट प्रिशनली में मेरा नाम है सुलाव अगर नहीं दबाये अभी तक आपने सब्सक्राइब का बटन दबाईए वो यहां पर रेड कलर का नीचे दिया हुआ है और उसी के बाद दबाईए वो बेल आइकन इसे आपको हमारे वीडियो सबस से पहले देखने को मिलेंगे आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले सोनी के एक्स एम फोर की थाउजन एक्स एम फोर लेटिस मॉडल है नॉइस कैंसलेशन सीवीज में सोनी के द्वारा तो इसकी खूबिया जानेंगे फर्स इंप्रेशन भी क्विक साउंड टेस्ट भी करें आपने देखते ही हैं सोनी के डवल्यू एच थाउजन एक्सम 4 एक्सम 3 के बड़े बाई हैं जिनका हमने रिव्यू किया था लास्ट एयर थर्टी आर्स का इस पे आपको बैटरी बैकप भी मिलता है साथ ही में नॉइस कांसलेशन वायलेस जैसे कि मैंने आपको पहले भी तो आइए इसको अन्बॉक्स करते हैं देखते हैं इसके कंटेंट्स तो खोल गया है सोनी डव्यू एच थाउजन एक्सम 4 का बॉक्स सबसे पहली चीज इसका कारी केस उसी के अंदर है यह हेटफोन साथ ही में कुछ रीडिंग मटीर भी आपर दिया हुआ इसकी वारंटी की इंफोर्मेशन है सर्विस इंफोर्मेशन है तो इसको मैं साइट पर कर देता हूं देखते हैं इस क्यारी केस के अंदर आपको क्या चीजे मिल रही है सोनी द्वारा तो दोस्तों यहां पर है सबसे पहले वह 1000 XM4 हेटफोन्स अगें वही सिमलर शेप वही सिमलर साइज विद एक्स्ट्रा पैडिंग्स ऑन दे टॉप और यहां पर यहां उसके ओपर भी आपको दी गई है तो इमें साइट पर करता हूं देखते हैं और क्या चीजें हैं इस अगली चीज है वो है इसकी auxiliary cable अगर आप इसको with the cable यूज करने आते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं और साथ ही में इसकी charging cable भी दी गई है USB-20C charging cable आपको in the box मिलती है थोड़ी छोटी है पर हां काम अच्छा करती है like the last version और साथ ही में आपको airplane adapter भी इसी के box में मिलता है तो देखा चाहिए साथी चीजे मिलती है आपको इसके box के अंदर तो दोस्तों बात कर लेते हैं sony WH-1000XM4 के form factor की तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया इसके अंदर आपको extra padding मिलेगी साथ ही में आपके ears के around ये extra padding मिलेग तो 10% extra sony ने यहां पर दिया हुआ है आपको 5 microphones मिलते हैं इन headphones के उपर और साथ ही में यहां पर आपको नीचे की तर देखने को मिलेगा इसका auxiliary port और दूसरी air cup पे आपको देखने को मिलेगा इसका charging port साथ ही में आपको मिलेगा एक power button और एक custom button है जिससे आप Alexa या Google Assistant को भी access कर सकते हैं तो right ear cup पे अगर आप हाथ रखेंगे तो यह गाने जो आप सुन रहे हैं वो automatically stop कर देगा हटाएंगे तो वापिस गाने स्टार्ट हो जाते हैं साथी में आप अगर इसके ear cup के अंदर देखेंगे तो यहां पर भी आपको एक sensor देखने को मिल रहा है तो इससे पर तो तीन तो इस ear cup पे हैं दो यहां पर भी हैं तो इससे होता है क्या है कि अगर आप noisy environment में है या अगर आप फोन पर बात करें इन earphones के साथ तो आप अराम से बात कर सकते हैं ओवर डाट यह अब multipoint connect हो सकते हैं इसका मतलब यह है कि अगर आप दो डिवाइसेस पर सैमिल टेले सी काम कर रहे हैं एक laptop पे और एक mobile phone पे अगर आपको call आती है mobile phone पे और आप laptop पे गाने सुन रहे हैं तो गाने pause हो रहेंगे और आप immediately call receive कर सकते हैं इनी headphones के साथ तो आपक उसकी काफी solid है काफी rugged है कि last year के यह best sellers थे जुनका चोटा भाही है XM3 तो XM4 से अभी मेरे को काफी उमीदिये हैं इसका full review हम लेकर आएंगे on gadgetbridge.com अभी के लिए मैं इसका quick audio test करके आपको पताता हूं कि इसकी sound quality कैसी है तो दोस्तों इन headphones के sound की बात की जाए तो काफी awesome sound ह है last time के मुकाबले better sound मिल रही है better noise cancellation मिल रही है of course मैं इसको भी बाहर नहीं लेकर जाए पाया हूं पर थोड़े दुनों में इसका full review लेकर आएंगे gadgetbridge.com पे तो sound के बारे में noise cancellation के बारे में मैं वहाँ पर आपको पूरी तरह विस्तार में बताऊंगा battery life की जाए तो Sony कह रह करते हैं अब प्राइस के तरफ नाजर डाली आ है क्योंकि यह वीडियो में प्राइस आने से पहले बना रहा हूं तो प्राइस में नीचे description में डाल दूँगा वहाँ पर जाके आप इसे पढ़ सकते हैं तो overall जो मेरे first impressions है इन headphones के बहुत अच्छे हैं बहुत ही बढ़िया headphones light weight है carry आप इसे अराम से कर सकते हैं battery long last करेगी आपको और sound department में ये काफी boomba stick है full review on gadgetbridge.com दोस्तों आशा करता हूं हर बार के जैसे आपको हमारा ये वीडियो भी पसंद आया है तो जीजिए हमारे को वो like, share करिए इस वीडियो को, subscribe करिए हमारे चैनल को और दबाईए वो bell icon मेरा नाम है सुलब, आप देखरें gadgetbridge हिंदी, मैं आपसे मिलूँग अगली बारी